Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे जानकारी इस चैनल पर आज की इस वीडियो में about project work of business studies of class twelfth. आपको पता होगा कि बिजनेस स्टडीज जो कॉमर्स का एक बेसिक वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसमें बात करेंगे howtoprepareproject work of business study. साथ में बात होगी कि कुछ बेसिक नॉलेज कि जो ट्वेल्थ कॉमर्स के सब्जेक्ट सिलेक्शन है वो कैसे की जाती है और प्रैक्टिकल थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, उस सब के बारे में बात करेंगे। Let's move ahead with me to discuss today's content. तो एक अलर्ट मैं हमेशा कहता हूं कि वीडियो को कंप्लीट देखें, शुरू से लेके एंड तक देखें, तभी आपको सही नॉलेज मिलेगी। फुल स्क्रीन करके देखें और ईयरफोन यूज करोगे तो आप क्लियर इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली ग्रैब कर पाओगे। तो students, twelfth business study commerce and humanities group same syllabus है, तीन घंटे का पेपर होगा, थ्योरेटिकल जो होगा 80 मार्क्स का, जो प्रोजेक्ट वर्क है 20 मार्क्स का और टोटल 100 मार्क्स का जो आपका बिजनेस स्टडी का सब्जेक्ट है, प्लस टू कॉमर्स और ऐसे ही प्लस वन में है। कंपल्सरी सब्जेक्ट्स जो ट्वेल्थ क्लास में है पीएसईबी में, जनरल इंग्लिश, जनरल पंजाबी और Punjab history and culture. Generally जो स्कूल लेवल पे है जनरल पंजाबी सब्जेक्ट दिया गया है। इसके अलावा थर्ड है environmental education, computer science and Swagat Zindagi welcome life, एक नया सब्जेक्ट शुरू किया है पंजाब एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो ये सारे कंपलसरी सब्जेक्ट हैं जो सारे स्ट्रीम्स के लिए सेम है, चाहे आर्ट्स, कॉमर्स या मेडिकल, वोकेशनल कोई भी ग्रुप हो। तो बात करते हैं कॉमर्स के सब्जेक्ट्स के बारे में। बिजनेस स्टडीज जैसे आपको पता है और अकाउंटेंसी, ये दोनों के दोनों कंपलसरी हैं, ये सब स्टूडेंट्स ने ऑप्ट करने हैं। इकोनॉमिक्स और फंडामेंटल ई बिजनेस में से दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट स्टूडेंट्स ऑप्ट करेंगे, दोनों में से एक अपनी इच्छा के अनुसार जो भी वो चाहते हैं। इन सभी पेपर के बारे में बता दूं, सारे के सारे पेपर्स का जो थ्योरेटिकल पेपर होगा वो 80 मार्क्स का है। इसके अलावा जो बिजनेस स्टडी और इकोनॉमिक्स के पेपर की बात करें, इसमें 20 मार्क्स का प्रोजेक्ट वर्क होगा और टोटल 100 मार्क्स बन जाएंगे ऐसे। लेकिन जो अकाउंटेंसी और फंडामेंटल ऑफ ई बिजनेस है, इसमें 15 मार्क्स का प्रैक्टिकल होगा और 5 मार्क्स इंटरनल असेसमेंट के होंगे। इंटरनल असेसमेंट स्टूडेंट्स के जो ओवरऑल क्लास की को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं, प्रोजेक्ट वर्क है, उसकी अटेंडेंस है, उसने बुक बैंक मैनेज किया या नहीं, उस सब के आधार पर आप फाइव मार्क्स स्टूडेंट्स को देने हैं as a internal assessment, total ये भी हंड्रेड मार्क्स के बन जाएँगे। एक बात और, इस बार नई चीज़ शुरू भी की है PSEB ने ऐसी सीबीएसई की तरह कि फोर्थ सब्जेक्ट स्टूडेंट ऑप्ट कर सकते हैं as a additional subject commerce में। वो किन में से ले सकते हैं मैं आपको आगे बताता हूँ। एडिशनल सब्जेक्ट के बारे में एक बात बता दूँ कि उसका, उसको पास माना जाएगा कि स्टूडेंट्स ने वो सब्जेक्ट क्वालिफाई कर दिया, वो सब्जेक्ट उसके आगे काम आ सकता है हायर स्टडी में, लेकिन उससे उसकी टोटल जो मार्क होने हैं, जो उसने प्राप्त किए हैं मार्क्स आउटेंड, उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसकी परसेंटेज पर इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, because it's additional subject जो फोर्थ अगर स्टूडेंट्स ऑप्ट करते हैं। समझ लगा? तो फोर्थ सब्जेक्ट जो स्टूडेंट्स ऑप्ट कर सकते हैं इन चारों में से एज ए एडिशनल सब्जेक्ट कोई एक वो ऑप्ट कर सकते हैं, that is computer application, mathematics, economics और फंडामेंटल ऑफ ई बिजनेस। अगर उन्होंने थर्ड पेपर Economics लिया है तो additional fundamental of e business ले सकते हैं, अगर फंडामेंटल ऑफ ई बिजनेस लिया है तो Economics ले सकते हैं। और एक सब्जेक्ट नया है that is NCC, national cadet corps. ये सब्जेक्ट में से चारों में से स्टूडेंट्स कोई भी एक एडिशनल सब्जेक्ट कर सकते हैं जो उनके लिए आने वाले टाइम में बेनिफिशियल हो सकता है। एक बात साफ है कि मैंडेटरी है ये कि मिनिमम 33 मार्क्स हो थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल में। ये स्पेसिफिकली पंजाब बोर्ड ने सिलेबस में भी मेंशन किया है, ये नहीं कि एक में कम हो जाए, ऐसा नहीं, 33% मार्क्स का होना ज़रूरी है। इंटरनल असेसमेंट का मैं बता चुका हूँ कि उसके जो दो सब्जेक्ट्स में जो इंटरनल असेसमेंट पाँच पाँच मार्क्स की लगनी है वो किस बेस पे लगनी है। क्लियर? तो ट्वेल्थ Business studies, आज टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आप सबको पता है कि बिजनेस स्टडी में आप पढ़ते आ रहे हो Commerce के स्टूडेंट, दो पार्ट हैं बिजनेस स्टडी में सिलेबस के, principle and functions of management, उसमें ये नौ की नौ यूनिट है, nature and significance of management, principle of management, business environment, planning, organising, staffing, directing, controlling, coordination. इसके अलावा जो पार्ट है उसमें बिजनेस फाइनेंस एंड मार्केटिंग का जो पार्ट भी से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स हैं वो है business finance, financial market, marketing and consumer protection. ये सारे सब्जेक्ट मान के चल रहे हैं, ये सारे कॉन्सेप्ट्स इस सब्जेक्ट में Business studies में स्टूडेंट्स ऑलरेडी इन कंटेंट्स पर सारे साल के दौरान वो मेहनत कर चुके हैं। तो बात करते हैं प्रोजेक्ट वर्क के बारे में। Students are suppose to select one unit out of four. जो मैं आपको बताऊँगा प्रोजेक्ट के बारे में, चार यूनिट हैं भाई, कोई एक यूनिट सिलेक्ट करनी है। सिलेक्शन में टीचर एक गाइड के रूप में, एक हेल्पर के रूप में उसका मार्गदर्शन कर सकते हैं कि आप कौन सा प्रोजेक्ट बना सकते हो, किस यूनिट को आप ऑप्ट कर सकते हो। और हर यूनिट में कई कई और प्रोजेक्ट हैं। ध्यान से स्टूडेंट्स ने कोई एक यूनिट सेलेक्ट करके उसमें से सिर्फ एक टॉपिक पर ही प्रोजेक्ट बनाना है, सिर्फ एक, वन प्रोजेक्ट ऑफ 20 मार्क्स, वही 20 नंबर का होगा। कौन सी यूनिट है, जैसे प्रोजेक्ट वन का मतलब यूनिट फर्स्ट है, एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट, इसमें 6 टॉपिक है, स्टूडेंट्स को ये एक सिलेक्ट कर सकता है।
Changes witnessed over last few years on mode of packaging, labeling and its impact, ये topic स्टूडेंट ऑप्ट कर सकते हैं। Changing role of women in past 25 year, औरत की भूमिका कैसे बदली है 25 साल में, या ऊपर मैंने बताया कि पैकेजिंग के जो मोड हैं वो कैसे चेंज आते हैं, उसकी लेबलिंग कैसे होती है, उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है, इसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद जो थर्ड है type of packaging and its impact, packaging की टाइप्स क्या है, उसका इफेक्ट क्या पड़ता है। Source of business finance based on real life company, business finance के सोर्सेज कौन है, कौन कौन से हैं। The changes of pattern of import and export of different products, import और एक्सपोर्ट का जो पैटर्न है वो कैसे चेंज हो रहा है अलग अलग प्रोडक्ट्स का। Climate change on business environment, जो बिजनेस एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग क्लाइमेट चेंज का कॉन्सेप्ट है हम उसको भी as a project work select कर सकते हैं। जी छह में से कोई एक topic सेलेक्ट करेगा अगर स्टूडेंट फर्स्ट यूनिट को ऑप्ट करता है कि उसने इस यूनिट में से प्रोजेक्ट बनाना है, पर एक ही बनाना है, ये ध्यान रखें, हर स्टूडेंट ने कोई दो प्रोजेक्ट नहीं बनाने। सेकंड ऐसे ही सिलेबस में जो दी गई है प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में, हमें पता है हेनरी फ्योल एंड टेलर दोनों ने प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट दिए हैं। स्टूडेंट्स या तो हेनरी फ्योल के प्रिंसिपल जो है उनको लेकर किसी डिपार्टमेंटल स्टोर, इंडस्ट्रियल यूनिट, किसी फास्ट फूड आउटलेट या किसी छोटे बिजनेस यूनिट पर वो प्रिंसिपल्स कैसे एप्लीकेबल होते हैं, उसके प्रैक्टिकल रूप को एक एक प्रिंसिपल को शो कर सकता है, ये यहाँ पर शो भी किया है। ऐसे they may observe the application of scientific management technique given by F.W. Taylor, जो टेलर ने मैनेजमेंट की टेक्निक्स दी हैं, प्रिंसिपल्स दिए हैं, उनकी एप्लीकेशन कैसे होती है किसी डिपार्टमेंटल स्टोर में, इंडस्ट्रियल यूनिट में, ए, किसी फास्ट फूड आउटलेट पर या किसी स्मॉल बिजनेस यूनिट में, कैसे उसका इंपैक्ट पड़ता है उन प्रिंसिपल्स का। कोई एक ऑप्ट करके अगर स्टूडेंट इस यूनिट में से प्रोजेक्ट बनाना है, किसी एक का हेनरी फ्योल या टेलर के प्रिंसिपल्स को कैसे अप्लाई कर सकते हैं प्रैक्टिकल रूप में, उस पर प्रोजेक्ट तैयार कर सकता है। जो थर्ड यूनिट है जिसको सिलेक्शन कर सकता है students, that is about stock exchange. इसमें चार topic हैं, brief history of stock exchange in India, listing procedure of securities in stock exchange, dematerialization of securities in stock exchange, causes of fluctuations of prices in stock exchange. इन चारों में से कोई भी topic सेलेक्ट कर कर टीचर की गाइडलाइंस लेते हुए, उनसे मार्गदर्शन लेते हुए स्टूडेंट्स अपना topic तैयार कर सकते हैं अगर इस यूनिट में से वो सिलेक्ट करते हैं। अब लास्ट है project fourth but not the least, क्योंकि चार यूनिट है जिसमें से सिलेक्शन करनी है। ये सबसे फेम यूनिट है, स्टूडेंट्स इसको बड़ा पसंद करते हैं क्योंकि इस पर प्रोजेक्ट जो तैयार करते हैं ना वो उनके टेस्ट का भी होता है, that is marketing management.
Students can take the example of any consumer product like students किसी भी एक कंज्यूमर प्रोडक्ट को, जो जो वस्तुएं हम यूज करते हैं ना साधारण लाइफ में, किसी एक प्रोडक्ट को लेकर मार्केटिंग मैनेज के कंसेप्ट को बेस मानते हुए अपना डिटेल्ड प्रोजेक्ट तैयार कर सकते हैं। बहुत से प्रोडक्ट हैं, जैसे मॉइस्चराइजर्स हैं, आजकल कोविड का पीरियड है तो मॉइस्चराइजर तो सबको पता होगा कि कितनी ज़्यादा इसकी हमें वैल्यू महसूस हुई है। नूडल्स हैं, वाइप्स हैं, एयर कंडीशनर हैं, इसके अलावा एलईडीज हैं, बेबी डायपर्स हैं, fruit candy, hair oil, bikes, inverters, blanket, bread, ladies bag, kurti, footwear, jeans, coffee, chocolate, mobile, micro oven, refrigerator, newspaper, washing powder, washing machines. अरे भाई मैं बोलने लगूं तो शाम हो जाएगी, इतने प्रोडक्ट हैं। किसी भी एक प्रोडक्ट पर वो Marketingmanagement के कंसेप्ट को आधार मानते हुए प्रोजेक्ट तैयार कर सकते हैं। क्या-क्या करना होता है इसमें फिर जो सबसे फेम है मैं उसी के बारे में बात कर रहा हूं आज, Marketingmanagement के बारे में। Why they have selected the product, उन्होंने वो प्रोडक्ट क्यों सिलेक्ट किया ये बताना होगा आपको। Name of the product, features of the product, ये सारी प्रोजेक्ट में हमने अलग-अलग एक एक पेज, हाफ पेज, चार चार पांच पांच पेज, डिपेंड करता है कि वो कॉन्सेप्ट कितना बड़ा है उस प्रोडक्ट के बारे में जो हमने लिखना है वो इसमें हमने प्रोजेक्ट में दिखाना है। इसके अलावा क्या क्या बता सकते हैं उस प्रोडक्ट के बारे में, benefits and demerits of product, उसके फायदे और नुकसान क्या है प्रोडक्ट के। It's five competitive brands in the market, उसके कंपटीशन में सेम प्रोडक्ट के और कौन कौन से ब्रांड हैं। मान लो बाइक है, आप होंडा के बाइक्स का वीडियो बना रहे हो, प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हो, तो आपने बताना है कि मार्केट में हीरो भी है, बजाज भी है और बहुत से ब्रांड हैं जि-, जिससे हम जो बाइक्स हैं परचेज कर सकते हैं। इट्स यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन, इसको जो सेल आउट करने की प्रपोजिशन है इसके बारे में बताऊंगा मैं अकेले अकेले के बारे में क्या होता है डिटेल में। द प्रोडक्ट्स brand स्ट्रेटजी, ब्रांड की स्ट्रेटजी क्या है प्रोडक्ट के, लोगो टैगलाइन प्रोडक्ट की क्या होती है, developing a promotionplan for product, product को प्रमोट कैसे करते हैं ताकि सेल ज्यादा बढ़ाई जा सके, packing of product, explanation of its labeling, जो उसकी लेबलिंग होती है बाहर लिखा हुआ है उसमें क्या-क्या डिस्क्राइब करते हैं, क्या प्राइस है, क्या-क्या कंटेंट्स हैं, कैसे यूज करना है, वो सारा कुछ बाहर लिखा होता है पैकेट के किसी भी प्रोडक्ट के, वो बताना है हमने जिस प्रोडक्ट को भी आप सिलेक्ट करोगे। Social message for the label, label पर अगर कोई सोशल मैसेज है वो कैसे होता है वो भी बताने वाला हूं मैं आज की एग्जांपल में। वो सारा का सारा कुछ हम एक्सप्लेन करते चले जाएंगे उस प्रोडक्ट के बारे में।
प्रोजेक्ट वर्क के बारे में मैं दोबारा बता दूं, 20 मार्क्स का है। जो एग्जामिनर होगा, इंटरनल और एक्सटर्नल कोई भी हो, वो आपको कैसे नंबर देगा। इनिशिएटिव, कोऑपरेटिवनेस और पार्टिसिपेशन के 2 मार्क्स मिलेंगे आपको इन तीनों चीजों को देखते हुए। Creative in present, creativity in presentation, आपकी जो प्रेजेंटेशन है आपको प्रोजेक्ट दिखाना होगा, प्रेजेंट करना होगा, आपने क्या बनाया है सब कुछ बताना होगा, उसके 2 मार्क्स हैं। क्रिएटिविटी देखी जाएगी आपकी। इसके अलावा content observation and research work जो आपने किया है, मेहनत की है अभी जो आपने कंटेंट इकट्ठा किया, ऑब्जर्व क्या किया अलग अलग चीजों को देखते हुए, 4 मार्क्स का ये। एनालिसिस ऑफ द सिचुएशन, आपने विश्लेषण कैसे किया उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स का, 6 मार्क्स का है। वाइवा 6 मार्क्स का है, टोटल 20 मार्क्स। ओके, इस ढंग से प्रोजेक्ट के जो 20 मार्क्स हैं वो डिवाइड किए गए, जिस आधार पर प्रोजेक्ट की वैल्यूएशन होगी। तो स्टूडेंट्स आगे बात करते हैं presentation and submission of the project report. आपने प्रोजेक्ट बना दिया, आपको टाइम मिला था, इतने टाइम में बनाना है। हर स्टूडेंट्स ने कैसे उसको बनाना है, सबमिट करना है अपने प्रोजेक्ट की रिपोर्ट को, इसके बारे में मैं बताता हूं आपको। आपको उसको प्रॉपरली प्रिपेयर करना पड़ेगा ताकि आप पेश कर सको उसको, उसके बारे में बता सको। Project will be in file format, उसको फाइल फॉर्मेट में बनाएंगे। मार्केट में रेडीमेड फाइल्स मिलती हैं, या आप बहुत से प्रैक्टिकल जो रूल्ड शीट्स होती हैं, इंटरलीफ प्रैक्टिकल नोटबुक्स होती हैं, उनको ले सकते हो नॉर्मल एक फाइल लेके, बट उसको बनाना खूबसूरती से ध्यान रखो। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, the project will be hand written, हाथ से लिखना है खुद। The project will be presented in neat folder, एक खूबसूरत से फोल्डर में उस फाइल को डाल कर देना है। ओवरऑल इंप्रेशन बड़ा अच्छा लगेगा। ये सारी की सारी बातें ध्यान रखनी है हमने जब प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करना है और उसकी सबमिशन करनी है इंटरनल और एक्सटर्नल किसी भी एग्जामिनर को या अपने टीचर जो भी आपको क्लास में पढ़ा रहे हैं। मैंने बताया था रूल शीट और इंटरनली प्रैक्टिकल नोटबुक्स, ऐसी मार्केट में बहुत से पेजेस मिलते हैं, ऐसी फाइल्स मिलती हैं, रेडीमेड नोटबुक्स, प्रैक्टिकल नोटबुक्स मिलती हैं। आप इनको खूबसूरती से डेकोरेट करके पेश कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को। Project report will be developed in following sequence, ऐसे ऐसे उसमें हमने डेवलप करना है प्रोजेक्ट को। सबसे पहले कवर पेज बड़ा इंपॉर्टेंट है। First impression is the last impression माना जाता है ना, जैसे सोच है इंसानी, तो खूबसूरत कवर पेज तैयार करना है। स्टूडेंट्स इंफॉर्मेशन लिखी जाएगी, उस प्रोजेक्ट का नाम लिखा जाएगा, स्कूल ईयर वगैरह उस पर मेंशन किया जाएगा, लिस्ट ऑफ कंटेंट्स, फिर एक इंडेक्स तैयार किया जाएगा। इंडेक्स में वो सब कुछ दिखाना है जो आगे आप प्रोजेक्ट में पेज नंबर के अकॉर्डिंगली 1 2 3 करके बना रहे हो step wise. Acknowledgement and the preface. इसके अलावा आपने उन सभी institutions, newspaper, TV channels, places जहां जहां आप गए, बुक्स, पर्सन्स, जिनका भी आपने हेल्प लिया प्रोजेक्ट को बनाने में, उन सभी को एक्नॉलेजमेंट में अगर कोई पर्टिकुलर बुक है, कोई ऐसी पब्लिकेशन है, चाहे गवर्नमेंट की या नॉन गवर्नमेंट, जहां से आपको डाटा मिला है प्रोजेक्ट का, इंटरनेट यूज किया है, वो सब कुछ आप एक्नॉलेजमेंट में बता सकते हो अगर आपको जरूरत महसूस होती है। इंट्रोडक्शन, सबसे पहले प्रोडक्ट की इंट्रोडक्शन आएगी। टॉपिक विद सूटेबल हेडिंग, जो टॉपिक है उसका प्रॉपर हेडिंग देना पड़ेगा। आप जो भी कॉन्सेप्ट आपने चुना है, मान लो आज हम Marketing Management के कॉन्सेप्ट पर वर्क करेंगे। Planning and activities done during the project, आपने क्या क्या प्लानिंग की, क्या क्या एक्टिविटीज की, ये सब कुछ मेंशन करनी है। Observation and finding while conducting the project, जब प्रोजेक्ट तैयार कर रहे थे आपकी ऑब्जर्वेशंस क्या हैं, क्या क्या नया मिला आपको, आपने क्या देखा उस सब में जो प्रोडक्ट का प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हो। Conclusion, summarise suggestions, findings, future scope of study. Conclusion लिखेंगे, समरी लिखते हुए कुछ सजेशंस लिखेंगे, फ्यूचर में उसका कैसा आपको लगता है कि क्या होने वाला है उस प्रोडक्ट के साथ, आप अपनी ऑब्जर्वेशन लिखोगे। अपेंडिक्स में आपको बता सकता हूँ, आप चाहते तो लिख सकते हो, जनरली ये लास्ट में लिखा जाता है, मैंने पहले भी बता दिया इसको कि इसमें आप वो सारे सोर्सेज के नाम बताएंगे जहां से अगर आप कोई पर्टिकुलर डाटा ऑब्टेन कर रहे हो। तो students, let you have selected project from fourth topic of marketing management. मान लो आपने Marketing Management का कोई एक प्रोडक्ट सिलेक्ट कर लिया, मैंने किया वॉशिंग पाउडर आपके लिए, वॉशिंग पाउडर ही नहीं, मान लो वॉशिंग पाउडर भी surfexcel मैंने चूज किया। अब आज हम वॉशिंग पाउडर surfexcel पर अगर प्रोजेक्ट बनाना है बिजनेस स्टडी में तो कैसे बनाएंगे? आप कोई भी चुन सकते हो, मैं बार बार कह रहा हूँ। स्टूडेंट्स की पसंद मोबाइल है, मोबाइल पे मान लो सैमसंग का गैलेक्सी हमने जो रेंज थी वो सिलेक्ट कर ली, गैलेक्सी के कौन कौन से मॉडल हैं उस पर बना सकते हो आप सारा प्रोजेक्ट। उसका बाकी जो मॉडल्स मार्केट में अलग अलग कंपनीज हैं उनके साथ कंपैरिजन कर सकते हो अलग अलग ढंग से। जैसे जैसे मैं वॉशिंग पाउडर का करूंगा ना आज surfexcel का, इस ढंग से हम प्रोजेक्ट को तैयार कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं वॉशिंग पाउडर surfexcel के बारे में, पर उससे पहले आपको एक बात पता होगी कि मार्केटिंग में आपने पढ़ा क्या क्या है, Marketing Management में branding क्या होती है, Marketing Management क्या है, मार्केटिंग क्या है, labeling क्या है, पैकेजिंग, प्राइस, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करते हैं किसी प्रोडक्ट का, प्रमोशन कैसे करते हैं जिसमें एडवर्टाइजिंग आ जाता है, पर्सनल सेलिंग कैसे होती है, person to person sale promotion कैसे करते हैं, पब्लिक रिलेशन कैसे डेवलप डेवलप करते हैं Marketing Management में। ये सब कुछ मैं मानता हूं कि बिजनेस स्टडी में Marketing Management के कॉन्सेप्ट में आप पढ़ चुके हो। इस बेस पर ही आज हमने वॉशिंग पाउडर surfexcel का प्रोजेक्ट तैयार करेंगे। मैं वॉशिंग पाउडर निरमा उसकी बात नहीं कर रहा हूं, आज surfexcel पर तैयार करेंगे। आप उस पर भी कर सकते हो, निरमा पर भी तैयार कर सकते हो, सेम बेस पे।
यस स्टूडेंट, आगे बढ़े। लो जी, ये सबसे पहले है कवर पेज। इसको आप और खूबसूरत बना सकते हो। इतने खूबसूरत पेज आपको देखने को मिल सकते हैं, आप इंटरनेट को यूज कर सकते हो उसको सिर्फ लुक देखने के लिए, आप उससे भी बेटर बना सकते हो। सेशन लिखेंगे, उस पर मेंशन क्या करना है, सेशन मान लो अब 2021 है, ट्वेल्थ Commerce, वॉशिंग पाउडर साथ में लिख देंगे, surfexcel साथ में लिखेंगे, यूनिट का नाम भी यहाँ मेंशन कर सकते हैं, क्या है, Marketingmanagement का कॉन्सेप्ट है ये, वॉशिंग पाउडर surfexcel जो हमने लिया। Business studies हमारा सब्जेक्ट है, name, father name, roll number, board roll number, name of school, supervised by, name of the teacher, आप अपने टीचर का नाम लिख दोगे जो भी आपको बिजनेस स्टडी डील कर रहे हैं। ये आपका कवर पेज हो सकता है, इससे बेटर खूबसूरत भी हो सकता है, ये जस्ट एक एग्जाम्पल है। आगे सबसे पहले एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, किसके द्वारा, जो आपके टीचर हैं, उसमें वो ये मेंशन करेंगे कि इस स्टूडेंट ने मेरी गाइडेंस में पूरी मेहनत के साथ ये प्रोजेक्ट आप तैयार किया है। जस्ट एक एग्जाम्पल, ये एक एग्जाम्पल है, मैंने अपने स्कूल का नाम लिख दिया, government senior secondary smart school Wazirpur district Patiala, twelfth commerce. ये सर्टिफिकेट है, क्लियर। इसमें ये मेंशन करेगा कौन, जो आपके टीचर हैं, साथ में जो एग्जामिनर आएगा, इंटरनल या एक्सटर्नल कोई भी हो, वो लास्ट जब उसने अपनी तरफ से प्रोजेक्ट को देखना है वो उस पर अपने साइन करेगा और आपके टीचर आपके साइन खुद करेंगे, जो आपके गाइड हैं, हेल्पर हैं, आपके लिए एक लाइट हाउस की तरह काम कर रहे हैं। तो इसकी लैंग्वेज ये भी हो सकती है और कोई वो भी बना सकती है। जैसे इसकी लैंग्वेज देखो ऐसे भी हो सकती है, this is to certify that miss और mister, name of the students आ जाएगा, has been completed the project, title of the project आ जाएगा, जो भी आपने टाइटल किया। जैसे यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं, washing powder surfexcel, bracket में लिख देंगे marketingmanagement under my guidance and supervision, इसने प्रिपेयर किया है भी, ये सर्टिफिकेट मिल रहा है अब हमें अपने टीचर की तरफ से। He or she took keen interest in completing this project and worked with sincerity, पूरी मेहनत से काम किया। It is certified that this is the original work of miss और मिस्टर, ये उसका ओरिजिनल काम है, नकल नहीं मारी, खुद भी मेहनत किया उसने। Signature, name of supervisor, place, date, place का मतलब आपके स्कूल का नाम आ जाएगा। ऐसे ही जो आपके एग्जामिनर होंगे उनके साइन हो जाएंगे जब आपका ऑब्जर्वेशन होगा, फाइनल ऑब्जर्वेशन। ये था सर्टिफिकेट जो देना पड़ता है। आगे है कंटेंट, इसको इंडेक्स नंबर भी कह सकते हो, इसके बारे में आप भली भांति जानते हो। आप सारी अपनी फाइल को पेज नंबर देंगे, पेजिंग करने के बाद जो जो टॉपिक आगे हम डिस्कस करते जाएंगे वो सारे टॉपिक के हेडिंग्स यहाँ पर आएंगे, टाइटल और टॉपिक के नीचे एक दो तीन करके। एक्नॉलेजमेंट क्या होती है बताने वाला हूँ, introduction, what is marketingmanagement, what has this product been, why has this product been selected, Surf Excel washing powder क्यों सिलेक्ट किया, ऐसे ऐसे जैसे जैसे हेडिंग आए हम ये यहाँ लिख के पेज नंबर लिखते चले जाएंगे। जितने भी टॉपिक्स आएंगे टाइटल के रूप में वो सारे हम यहाँ पर मेंशन कर दे जाए, करते चले जाएंगे इस इंडेक्स नंबर में या कंटेंट्स में। ओके, तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैंने बात की थी एक्नॉलेजमेंट की, होती क्या है पहले बेसिक समझ लो। इसमें जो प्रोजेक्ट बनाने वाला है मतलब स्टूडेंट उन सभी को थैंक्स करेगा, उन सभी का धन्यवाद करेगा जिसने उसको ये प्रोजेक्ट बनाने के लिए दिया। वो कौन हो सकता है? उसका टीचर। इसके अलावा थैंक्स करेगा अपने स्कूल के प्रिंसिपल का, अपने फ्रेंड्स का जिन्होंने उसकी हेल्प की। थैंक्स कर सकता है उन सभी बुक्स के राइटर्स का जिसकी उसने हेल्प ली। इंटरनेट से उसने डाटा यूज किया तो उसके लिए भी थैंकफुल हो सकता है वो, जिस वेबसाइट से उसे इंफॉर्मेशन मिली। इस ढंग से वो अपने प्रोजेक्ट को पूरा कर सकता है, ये कहते हुए कि मैंने ये प्रोजेक्ट इसलिए पूरा किया है क्योंकि मुझे इन सब की हेल्प मिली। Just like this, I would like to express my special thanks of gratitude my teacher Mrs और mister who gave me the golden opportunity to do wonderful project of business studies relates to marketing management of daily use of at home, specifically washing powder Surf Excel. तो ये सब कुछ वो मेंशन कर देगा यहाँ पे क्या क्या प्रोजेक्ट में, इसके लिए वो थैंकफुल है अपने टीचर का। I would also like to thank the principal of my prestigious institution, principal का नाम लिख देगा। I am also thankful to the name of the business store, अगर वो किसी बिजनेस स्टोर किसी फैक्ट्री में विजिट किया इंफॉर्मेशन लेने के लिए उसका नाम लिख सकता है। Who provided me vital information about the different brands of product, product के डिफरेंट ब्रांड्स क्या है उसके बारे में इंफॉर्मेशन कहाँ से ली उसका नाम लिख सकता है। I also collected this information from internet, took also help of my friends in class, मैंने अपने दोस्तों की भी हेल्प ली, उसने बताया इसमें। That is why I have completed my project within the limited frame, तभी तो मैं अपने टाइम पर इस प्रोजेक्ट को पूरा कर सका हूँ। ये सब कुछ एक्नॉलेजमेंट में होता है। सिग्नेचर कर देगा स्टूडेंट, प्लेस स्कूल का नाम आ गया, यहाँ पे डेट आ गई। क्लियर? तो स्टूडेंट एक्नॉलेजमेंट का एक फॉर्मेट ये भी है। नेस्ले कंपनी का कोई प्रोजेक्ट होगा जिसके बारे में ये प्लस टू का ही स्टूडेंट है याशिका, जिसने ये एक्नॉलेजमेंट बनाई है। आप ऐसे भी तैयार कर सकते हो, इट डिपेंड्स, आप मकसद समझ गए एक्नॉलेजमेंट का क्या है, और जो भी इसका पेज नंबर होगा वो कंटेंट में दिखा देगा। बढ़ते हैं आप इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में क्या होगा, जैसे आज हमारा प्रोजेक्ट क्या है surfexcel, इसकी इंट्रोडक्शन आप क्या दे सकते हो। इसमें बताया जा सकता है कि modern is the age of intense competition, market में बहुत से प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, इस कंपटीशन के ज़माने में भी surfexcel है, उसकी अपनी स्ट्रेटजी के कारण वो लीडिंग ब्रांड बन चुका है इंडिया का वॉशिंग पाउडर के फील्ड में। वेरियस एस्पेक्ट जो marketingmanagement के हैं उसको हम surfexcel में पूरा सक्सेसफुली एनालिसाइज कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्रैक्टिकल नॉलेज है marketingmanagement की वो हमें surfexcel के इस ब्रांड में देखने को मिल रही है। ऐसा कुछ इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। वो आगे है second one, what is marketingmanagement, फिर आप ब्रीफ नॉलेज बता देंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमारा जो मेजर टॉपिक है जिसमें हमने आज के कंटेंट को शामिल किया वो marketingmanagement का है, उसके बारे में बताएंगे कि marketingmanagement is a process of planning and executing the conception, pricing, promotion and distribution of ideas.
of goods and services to create exchange and satisfy the needs of consumer, business and society. ऐसा कुछ बता सकते हो कि Marketing Management है क्या है। Third one, the product you have selected, आपने प्रोडक्ट कौन सा चुना, surfexcel आपने चुना वॉशिंग पाउडर के अंडर, और क्यों चुना, why has this product been selected, ये भी आपको बताना पड़ेगा। आप बता दोगे कि surfexcel एक वॉशिंग पाउडर है, इसकी जो इसको प्रोड्यूस करने वाली और इसकी मार्केटिंग करने वाली जो कंपनी है that is Hindustan Unilever Limited. Hindustan Unilever Limited एक फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स है, ये रूटीन लाइफ में यूज होती है। 60 साल पहले ये ब्रांड जो लॉन्च किया गया था, बड़ा पॉपुलस्ट एक ब्रांड है ये। 2018 से लगातार ये सबसे टॉप मोस्ट ब्रांड बन चुका है ये वॉशिंग पाउडर ब्रांड्स में से। सिग्निफिकेंट मार्केट शेयर है इसका, वॉशिंग पाउडर में या लॉन्ड्री मार्केटिंग में ऑलमोस्ट 18% शेयर है। 2018-19 में 5375 करोड़ का इसने बिजनेस किया। surfexcel इस टाइम टोटल जो एनुअल सेल है surfexcel की वो 45% जो सेल है surfexcel की वो हिंदुस्तान यूनिलीवर के डिफरेंट प्रोडक्ट्स में से सबसे ज्यादा एक सेल है इसकी। इस ढंग से आप प्रोडक्ट के क्यों चुना, जब इतना लीडिंग प्रोडक्ट है, that is why I have selected. तो मैं लोगों की जरूरत है इसके बारे में बताते हुए मैंने ये प्रोडक्ट को चुना। आप इसमें 2-3 पेज लिखते चले जाएँगे। इस ढंग से आप देख रहे हो कि इंट्रोडक्शन ऑलमोस्ट एक पेज पे हो जाएगी, Marketing Management एक पेज पे हो जाएगी, प्रोडक्ट जो चुना वो हाफ पेज में लगकर साथ में जिसकी जितनी पिक्चर्स हो सकती हैं वो भी हमने दिखानी है। उस पेज पे जो प्लेन शीट होती है उस पे वो अटैच करते चले जाओ, स्टिकी करते जाओ, उनको स्टिक करोगे वहाँ पे चिपका दोगे तो खूबसूरत बन जाएगा। डिजाइनिंग कर दो, जचा दो भी उसको, जज जज कर प्रोजेक्ट आपका निकले। Why has this product selected, product क्यों चुना, उसकी कोई ग्राफिक प्रेजेंटेशन भी कर सकते हो, कैसे सेल बढ़ी हुई है उसकी। तो आगे बात करते हैं name of the product and its several variants available in the market. इसके बाद आप बताओगे कि surfexcel के बहुत से वेरिएंट भी हैं मार्केट में। surfexcel का जो वॉशिंग पाउडर है वो अलग-अलग रूप में मिलता है, लिक्विड भी मिलता है, बार के रूप में मिलता है, जैसे surfexcel detergent bar, surfexcel blue, surfexcel ultra, surfexcel quick wash, surfexcel automatic, surfexcel matic, surfexcel liquid. ये मैं surfexcel एक एग्जांपल लिया वॉशिंग पाउडर की। आप जो भी प्रोडक्ट चुनोगे उसके बारे में हम ऐसी ही इंफॉर्मेशन बताते चले जाएँगे, पिक्चर्स लगाते चले जाएँगे, प्रोजेक्ट को खूबसूरती से आगे बढ़ाते जाएँगे। है brands in the competition market with surfexcel. surfexcel के कंपटीशन में कौन-कौन से वॉशिंग पाउडर के फील्ड में कंपटीटर हैं? टाइड है, निरमा है, हैंको है, रिन है, फेना है, व्हील है, बहुत से हैं, कम से कम 5 बता दो भी। surfexcel जो वॉशिंग पाउडर है इसके कंपटीटर कौन-कौन से हैं, और पिक्चर्स भी लगा दो और खूबसूरत बन जाएगा। बताने भी हैं और लगानी भी है पिक्चर्स। ब्रांड स्ट्रेटजी क्या है surfexcel की, इसके बारे में हम बताएँगे। फिर ब्रांड स्ट्रेटजी क्या होती है ये ध्यान रखो।
ब्रांड स्ट्रेटजी जो surfexcel की है वो बताऊं, ये एक इंडिविजुअल Brand name है इसका। इंडिविजुअल Brand name क्यों है? क्योंकि इस कंपनी के द्वारा बहुत से ब्रांड बनाए जाते हैं, उसमें से ये एक इंडिविजुअल यूनिट क्या है, surfexcel है। surfexcel का एक अपने आप स्पेसिफिक डिस्टिंक्ट ब्रांड है कंपनी का। कंपनी का नाम क्या है? Hindustan Lever Limited. surfexcel को स्पेसिफिक ब्रांड इसलिए दिया गया क्योंकि ये जैसे जैसे इसको ब्रांड दिया, इसमें क्वालिटी इंप्रूव की, तो ये मोस्ट पॉपुलर ब्रांड बनता चला गया और इसने अपना जो जगह है उसको और पक्का कर लिया। इस ढंग से हम ब्रांड स्ट्रेटजी के बारे में बताएंगे। या surfexcel अगर हम ले रहे हैं या कोई भी और प्रोडक्ट होता है, मैं बार बार कह रहा हूँ। ये आ गया logo and tag line of product, ये मैं आगे स्लाइड में बता रहा हूँ, वेट करो, वहां पर पिक्चर के साथ दिखाने वाला हूं मैं आपको। Features of surfexcel, surfexcel में विशेषताएं क्या क्या हैं भाई, ध्यान रखो, इसके बारे में सारा बताया जाएगा। इसके अलावा benefits of surfexcel, surfexcel के फायदे क्या हैं, डीमेरिट्स ऑफ surfexcel, इसके नुकसान क्या हैं, ये भी बताया जाएगा। लोगो एंड टैगलाइन देखो, हर प्रोडक्ट का एक लोगो होता है, लोग उस लोगो से ही उसको पहचानना शुरू कर देते हैं, that is a logo of surfexcel. ऐसे ही आप जो भी प्रोडक्ट चुनोगे उसका कोई ना कोई लोगो होता है। टैगलाइन क्या होती है? जिस लाइन के बेस पर वो प्रोडक्ट लोगों के दिल का हिस्सा बन चुका है, वो लाइन क्या है, आप surfexcel की हर एड में देखोगे, दाग अच्छे हैं, yes that is tagline. लिखते लिखते लव हो जाए, ये पेन की टैगलाइन है किसी की। चीता भी तो पीता है, ये किसी सॉफ्ट ड्रिंक की टैगलाइन हो सकती है। ऐसे बहुत सी टैगलाइन है भाई हर प्रोडक्ट के, वो हमने बता देने हैं। इसके अलावा USP, unique selling proposition of surfexcel. surfexcel को जो एक खास यूनिक जो इसका रूप है surfexcel का, जो हमें देखने को मिलता है, उसके बारे में हम बताएंगे। यूनिक सेलिंग जिस प्रोपोजिशन जिसको यूएसपी कहते हैं, क्या होता है इसके बारे में आपको ब्रीफली बता दूं थोड़ा सा कि हम इसको इसलिए बेच रहे हैं क्योंकि इसमें एक आउटस्टैंडिंग एबिलिटी है to remove wide range of stubborn stains, जो अलग अलग टाइप के दाग हैं उनको मिटा सकता है। इससे अचार का दाग, हल्दी का दाग, मिट्टी का दाग, रंगों के दाग, किसी को भी मिटाया जा सकता है। ये प्रमोशन स्ट्रेटजी हो सकती है। तो तभी तो लिखा होता है dirt is good, surfexcel पे लिखा होता है दाग हैं तो अच्छे हैं। क्यों अच्छे हैं? Because surfexcel is there. ये ये सब बताते हुए हम एक कंज्यूमर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। Social message from level of surfexcel, जो अलग अलग ब्रांड होते हैं वो क्या करते हैं, अपने जो लेवल होता है उसकी लेवलिंग करते हैं ना, बाहर पैकिंग पे लिखते हैं प्रोडक्ट के बारे में, वहां पर एक सोशल मैसेज दे देते हैं जिससे उनका सोशल सोसाइटी के साथ लिंक दिखता है कि लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, दिलों पे राज करते हैं ये प्रोडक्ट फिर लोगों के। जैसे रमजान का महीना आया तो surfexcel वालों ने अपनी एड में और लेवलिंग करते हुए उसकी पैकिंग के बाहर भी लिख दिया रमजान मुबारक। और जब होली के दिन आए तो उन्होंने अपने ब्रांड के बाहर जो उसकी पैकिंग थी उसके बाहर लिख दिया रंग के दाग अच्छे हैं होली के दिनों में। इस ढंग से ये लोगों के साथ सोशली जुड़ जाते हैं। एक लेवलिंग की बात करूं मैं, इसके अलावा लेवलिंग का एक पेज बन जाता है जिसमें हमने बताएंगे प्रोडक्ट का लोगो, टैगलाइन, सोशल मैसेज, ये सारा का सारा उसी का हिस्सा है। इसके अलावा नेट वेट कितना है, प्राइस कितनी है, डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग क्या है किसी प्रोडक्ट की, उसकी एक्सपायरी डेट क्या है, इसका प्रोड्यूसर कौन है, मार्केटर कौन है, इसका टोल फ्री नंबर क्या है अगर किसी ने कांटेक्ट करना है, ये सब कुछ जो कॉम्बिनेशन ऑफ लेवल है, लेवल होता है जो उसके बाहर पैकिंग पे लिखी हुई इंफॉर्मेशन होती है, उसका स्पेसिफिकेशन होता है, वो सारा लिखा होता है। Promotion plan for Surf Excel, इसके अलावा surfexcel की अगर प्रमोशन करनी है हमने लोगों में ऐड करते हैं तो कैसे करते हैं, उसके लिए कौन कौन से ढंग अपनाए गए हैं अभी इसको लोगों तक पहुंचाने के लिए, इसकी मार्केटिंग करने के लिए, print media, TV, radio, promotion plan के बारे में सब कुछ बताना है जिससे उनकी स्ट्रेटजी पता चल सके, लोगों को हम बता सकें इस प्रोडक्ट की promotionplans क्या-क्या होती हैं। ऐसी जो भी प्रोडक्ट चुनोगे वो हमने इसमें बताना है। इस तरह से हम अलग पेज पे ये सब कुछ करते चले जाएंगे। Packaging strategy of surfexcel, packaging strategy कैसी है इसकी, पैकिंग कैसी है इसकी, बॉटल्स शैशे बने हुए हैं, प्लास्टिक के पैकेट्स हैं। इसके अलावा इसके अलावा packing strategy of surfexcel हम लिख सकते हैं, has also contributed in its success in Indian market. The packing of powder done in attractive and convenient polybags, boxes. Liquid is packed in very handy plastic bottles. It is also available in sachets. As a result of the company has succeeded in creating access of both. इस ढंग से हम बता सकते हैं कि रूरल और अर्बन एरिया में ये बड़ा पॉपुलर होता जा रहा है क्योंकि इसकी पैकिंग बड़ी अट्रैक्टिव है। ये सब कुछ बता देते हैं। कंक्लूजन लास्ट में हम कंक्लूजन लिखेंगे कि आप क्या सोच रहे होंगे। इन शॉर्ट हम क्या कह सकते हैं कि शॉर्ट जो surfexcel एक लीडिंग brand है डिटर्जेंट के जो फील्ड है इंडियन मार्केट में। इसके अलावा इसकी स्ट्रेटजी बहुत अच्छी है, branding की हो, लेवलिंग की हो, मार्केटिंग की हो, पैकिंग की हो, हर ढंग से ये बहुत अच्छा brand है। जो इसकी फीचर्स हैं वो लोगों के लिए वाकई जो वॉशिंग के लिए सबसे बढ़िया है। इसके अलावा इसके इस प्रोडक्ट के बेस पर ये प्रोडक्ट जो surfexcel है ये हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड की जो, जो उसका प्रमोशन हुआ है इस कंपनी का, इसने मैक्सिमम बिजनेस अर्न किया, उसमें इसका मैक्सिमम योगदान है। इस ढंग से हम कंक्लूजन लिख के इस कॉन्सेप्ट को बंद करेंगे। अपेंडिक्स में अगर ज़रूरत हो हम बता सकते हैं हमने इंफॉर्मेशन कहाँ से ली, किस बुक से डाटा लिया, वो हम बता सकते हैं, इंटरनेट को यूज़ किया किस इंफॉर्मेशन के लिए, वो सब कुछ यहाँ पर बताया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स ये था surfexcel के बारे में। मैं आपको बता दूं इस ढंग से दो दो चार चार पेज होते हुए अब सवाल पैदा हो जाता है प्रोजेक्ट कितने पेज का होना चाहिए। जनरली कोशिश करो तीस पैंतीस पेज का हो जाए। अगर कॉन्सेप्ट ही छोटा है तो तीस पच्चीस तीस पेज का हो सकता है। ये कोई लिमिट नहीं है, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। पर जो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, जैसे ये कॉन्सेप्ट है मैंने देखा मोबाइल का बनाओगे, बाइक्स का बनाओगे, सॉफ्ट ड्रिंक का बनाओगे तो आराम से चालीस पचास पेज का बन जाता है। खूबसूरती से खुला खुला लिखो, साथ में पिक्चर्स अटैच करते चले जाओ, ग्राफ्स बनाओ उसमें, तो सब कुछ बड़ा अच्छा दिखेगा। इस ढंग से आप प्रोजेक्ट को पेश कर सकते हो। I think the whole concept is quite clear, आपको समझ आ गया होगा। आप कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हो।
नेक्स्ट, ये तो मैंने एक एग्जाम्पलरी फॉर्म में बताया, मैं एक वीडियो इस चैनल पर और भी डालने वाला हूं इसके बाद कि एक पूरी एग्जाम्पल आपको पूरा प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, इस चैनल JANKARI HITT पर और बहुत सी वीडियोस हैं Commerce सब्जेक्ट से रिलेटेड, उसमें Economics हो सकता है, अकाउंटेंसी है, motivational videos भी है, उनको भी देखिए। आने वाली वीडियोस का इंतजार कीजिए। I think the whole concept is quite clear. Okay, thank you very much.